हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सब। आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel way to right में। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जब आप Counselling कर रहे हो तो कुछ कॉलेज आपको शो नहीं कर रहा है, वो क्यों नहीं कर रहा है उसी से बात करेंगे। और अगर आप उस कॉलेज में एडमिशन चाहते हो जिस जोन सा कॉलेज शो नहीं कर रहा है, तो उसके लिए आपको किन बातों का ध्यान रखना होगा और किस तरह से Counselling में पार्टिसिपेट करना होगा, उस पर हम चर्चा करेंगे। ठीक है दोस्तों, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए आप इस वीडियो को स्किप मत करिए और इसको ध्यान से देखिए। ठीक है, अगर आप इस चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपको दी गई जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दें। अगर आप कुछ और बातें जानना चाहते हैं तो नीचे कमेंट कर सकते हैं, उसका मैं रिप्लाई दूंगा। और हाँ, अगर आप अभी तक हमारे Telegram group से नहीं जुड़े हैं तो उसको भी ज्वाइन कर लें। अगर आप देखें तो जब आप ऑफिशियल वेबसाइट पे आओगे तो आप जैसे पार्टिसिपेट करोगे तो उसके लिए आपको अपनी ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर डालकर एंटर करना होगा। ठीक है, जैसे ही आप एंटर करोगे, मैं आपको एंटर करके दिखाता हूँ। जैसे ही आप एंटर करोगे कुछ आपके सामने ऐसा सरफेस आ जाएगा। ठीक है, आप यहाँ पर देख रहे हो ट्रेड कारपेंटर है और ट्रेड कारपेंटर में सिर्फ चार चॉइस ये दिखा रहा है। ठीक है, आपको जो मैक्सिमम चॉइस देखने को मिलेगी वो कॉलेज के हिसाब से देखने को मिलती है। मैक्सिमम पांच चॉइस होती है, लेकिन इसमें चार दिखा रहा है। लेकिन जब आप कॉलेज चेक करोगे, ठीक है, जो आपके पास प्रो प्रोस्पेक्टस है उसमें कॉलेज देखोगे तो उसमें पांच कॉलेज है, लेकिन यहाँ पर चार शो कर रहा है। ठीक है, मैं आपको दिखाऊंगा चार कौन कौन से है। तो आपको ये चार कॉलेज चॉइस करने हैं, फिलहाल इसमें जितने चॉइस है उस हिसाब से आपको सिलेक्ट करना है। तो आपको यहाँ पर कॉलेज जो दिखा रहा है N S T I Howrah, I T O T Ambala और government I T O T Lalru Punjab और government I T O T Nagaur Rajasthan, ये चार चॉइस आपको दिखा रहा है। यहाँ पर आप देखोगे कारपेंटर में N S T I Chennai आपको नहीं दिखा रहा है, वहाँ पर सबसे ज़्यादा सीटें हैं, हंड्रेड सीटें, और वो आपको यहाँ पर शो नहीं कर रहा है। तो उसका क्या कारण है वो शो नहीं कर रहा है। देखिए दोस्तों, मैं बताऊं, पिछली बार जब एडमिशन हुआ या उससे पहले भी जब हम पार्टिसिपेट करते थे Counselling के लिए तो वहाँ पर सीटें खाली रह जाती थी बहुत ज़्यादा, मुश्किल से दस पंद्रह एडमिशन हो पाते थे, बहुत ज़्यादा सीटें खाली रह जाती थी। तो उन्होंने क्या किया कि जो वे सीटें हैं अभी के लिए ज़ीरो कर दी है फर्स्ट फेज Counselling के लिए, लेकिन जैसे आप सेकंड फेज में जाओगे आपको वे सीटें वहाँ पर दिखेगी। ठीक है, वहाँ भी आप अप्लाई कर पाओगे।
तो कुछ दोस्तों का सवाल ये होगा कि हम फर्स्ट फेज Counselling छोड़ दें, डायरेक्ट सेकंड में भाग लें। जी बिल्कुल नहीं, फर्स्ट फेज Counselling में आप पार्टिसिपेट करिए, ठीक है, ये आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। और मैं बताऊंगा कि फर्स्ट फेज Counselling में आपको चॉइस किस तरह से रखनी है और जो कॉलेज शो नहीं कर रहा है वो आपको कैसे मिल पाएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पर अपने हिसाब से कॉलेज सेलेक्ट कर लेनी है फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ पर, ठीक है। ये यहाँ पर मैंने सेलेक्ट कर लिया है। पहले नंबर पर NSTI Howrah, दूसरे पे government itot Lalru Punjab और तीसरे पे government itot Nagaur Rajasthan और चौथा प्राइवेट itot Ambala. चारों मैंने सेलेक्ट कर लिए, ठीक है। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ यहाँ पर जो आपको अपना सिलेक्शन रखना है, चॉइस का सिलेक्शन रखना है, तो चॉइस का सिलेक्शन इस तरीके से रखना है आपको कि फर्स्ट जो आप चॉइस रखोगे वो इस तरीके से रखनी है, वो भी आपकी प्रीफरेंस हो, यानी आप चाहते हो अगर जो सा कॉलेज शो नहीं कर रहा है, अगर उससे अलग कोई दूसरी चॉइस हो तो वो रखे। क्यों रखे? क्योंकि अगर किसी कारण आपको फर्स्ट चॉइस मिलती है उसके बाद आप ट्रांसफ़र के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। तो इस चीज़ का खास तौर पर ध्यान रखना है कि जैसे प्राइवेट itot दी गई है तो प्राइवेट itot को फर्स्ट प्रायोरिटी नहीं देनी, यानी फर्स्ट चॉइस में नहीं रखना है, उसको नीचे रखिए, ठीक है। और जो फर्स्ट चॉइस है आपकी, आप जिससे चाहते हैं, जो सा NSTI आप चाहते हैं, अगर आपको वो नहीं शो कर रहा है तो दूसरी प्रेफरेंस आप दूसरे नंबर पे जिसको चाहते हैं उसको रखिए, ठीक है। उससे बेनिफिट क्या होगा, या तो आपको दूसरी प्रेफरेंस ही मिल जाएगी। अगर आपको फर्स्ट चॉइस मिल जाती है तो उसके बाद आप ट्रांसफ़र के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। अगर किसी कारण आपको दूसरे नंबर का तीसरे नंबर का कॉलेज मिलता है उसके बाद आप ट्रांसफ़र के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और अप्लाई कहाँ पर कर सकते हैं, जो कॉलेज फिलहाल शो नहीं कर रहा है आप वहाँ पर भी ट्रांसफ़र के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो आपको इस तरीके से अपनी जो चॉइस है वो रखनी है। उसके बाद आपको सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद आप देखोगे कि आपको डायनामिक रैंकिंग शो करेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं जनरल में 20, मतलब जनरल में सीट है 14 और पोजीशन दिखा रहा है 20, ठीक है। और ओबीसी में 9 सीटें हैं लेकिन पोजीशन दिखा रहा है 13। तो आपको इन चीज़ों का भी ध्यान रखना है। जैसे ये येलो है, येलो का मतलब आपके लिए सही नहीं है, तो आपका एडमिशन यहाँ पर नहीं हो सकता, ठीक है दोस्तों। अब जैसे आप यहाँ से आगे मैं आपको बताऊँ, आप यहाँ से रीसेलेक्ट अगेन, अगर आप पहले नंबर पे किसी दूसरे कॉलेज को रखना चाहते हैं उसके लिए आपको यहाँ पर रीसेलेक्ट सेंटर अगेन पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप क्लिक करोगे उसके बाद आपके सामने वही चार चॉइस यानी दोबारा फिल करनी पड़ेगी आपको, उसी हिसाब से आप कर सकते हैं ऊपर नीचे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं अब की बार मैंने फर्स्ट चॉइस में government itot Lalru Punjab, दूसरे पे NSTI Howrah और तीसरी पर government itot Nagaur Rajasthan और चौथे पे मैंने प्राइवेट itot Ambala डाल दिया है।
ठीक है, उसके बाद जैसे आप सबमिट करोगे आपकी जो डायनेमिक रैंकिंग है वो शो करेगा। आप देख सकते हैं itot Lalru में जनरल की चौदह सीट है और आपकी पोजीशन चार दिखा रहा है, और ओबीसी में नौ सीट है और आपकी पोजीशन दो दिखा रहा है। यानी ये ग्रीन सिग्नल है, यानी यहाँ पर आपके चांस है फिलहाल कि आपका एडमिशन हो जाएगा यहाँ पर। ठीक है, तो चॉइस सारा खेल दोस्तों चॉइस का ही है, चार चॉइस हो आपकी, पाँच हो, जितनी भी चॉइस है, तो फर्स्ट चॉइस इस तरीके से रखनी है। भले ही आपका येलो दिखा रहा है फर्स्ट चॉइस में, उससे कोई दिक्कत नहीं, लेकिन बाकी के जो तीन चार या पाँच, तीन, तीन या चार जो चॉइस बची है उसमें इस तरीके से रखें जिससे आपकी संभावना हो कि आपको दूसरा, तीसरा, चौथा या पांचवा कोई भी मिल जाए। उससे फ़ायदा क्या होगा, आप फिर ट्रांसफ़र के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, जिस कॉलेज में आप चाहते हैं वहाँ अप्लाई कर सकते हैं और आपका आसानी से हो जाएगा। ध्यान रखना, अगर आप फर्स्ट चॉइस जो डालते हो, अगर आपको फर्स्ट चॉइस मिल जाती है उसके बाद आप ट्रांसफ़र के लिए अप्लाई नहीं कर सकते, इस बात को खास तौर पर आपको ध्यान रखना होगा। ठीक है, उसके बाद आपको यहाँ पर पे Counselling फ़ी नाउ, ठीक है, इस पर आप क्लिक करके फीस जमा कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, जैसे ही आप फीस के लिए जाओगे कुछ ऐसा आपके सामने सरफेस आएगा। ठीक है, बिलिंग नेम में आपका नाम होगा, एड्रेस होगा, वो आपको डाल देना है। उसके बाद जो ईमेल वगैरह है और यहाँ पर पे नाउ पे क्लिक कर देना है। पे नाउ पे जैसे क्लिक करोगे आप, वो तो जो फीस जैसे डेबिट कार्ड से करनी है वो तो सेम प्रोसेस होता है, वो किसी फॉर्म की जैसे फीस जमा करते हैं ऐसे ही आप फीस जमा कर दोगे। जैसे ही आपकी फीस जमा हो जाएगी कंप्लीट, तो कुछ आपके सामने ऐसा विंडो पर ऐसा आ जाएगा सामने। उसके बाद आपको इसको क्लोज कर देना है। ठीक है, उसके बाद आप देखोगे you have paid counselling fee download receipt. आपको जो ये आपने फीस जमा की Counselling की, इसको, इसकी जो रिसिप्ट है इसको डाउनलोड कर लेना है और इसको सेव करके रख लेना है, क्योंकि ये आपके काम प्रोविजनल एडमिशन में भी आएगी और जब आप फाइनल एडमिशन के लिए जाओगे वहाँ तो इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होगी। ठीक है, और उसके बाद कुछ ऐसा आपके सामने ये रिसिप्ट निकाल सकते हैं आप, ऐसी रिसिप्ट निकल के आ जाएगी। ठीक है, फीस की, इसको आपको सेव कर लेना है। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, Counselling जब आप करोगे तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। भले ही वो कॉलेज फिलहाल शो नहीं कर रहा हो, लेकिन आप जब ट्रांसफ़र के लिए जाएगा तब आपको वो शो करेगा और आप अप्लाई कर सकते हैं वहाँ ट्रांसफ़र के लिए। ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दे। फिर भी अगर आपको कोई डाउट रह गया तो नीचे कमेंट कर सकते हैं। और हाँ, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हाँ, Telegram group को भी ज्वाइन कर लीजिए। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।